Hello everyone, welcome to Origin. NDA 2024 का जो हमारा फर्स्ट अटेम्प्ट होने वाला है अप्रैल में, इसके लिए आज मैं आपके सामने लेके आया हूं जो general knowledge का सेक्शन है उसको प्रिपेयर करने का सबसे best plan. And general knowledge में स्पेसिफिकली आज हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर्स की, हम कैसे अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो देखिए, बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए सीधा हम आज के पॉइंट में आते हैं कि हमारा बेस्ट प्लान क्या होने वाला है। तो उससे पहले हम एक बेसिक सी स्ट्रेटजी समझ लेते हैं, एक बेसिक से कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं कि किन तरीकों से हम अपने general knowledge को प्रिपेयर कर सकते हैं। ये मैं एक जनरल पर्सपेक्टिव से बात करूंगा, आगे का प्लान आपको आगे के वीडियो में मिलेगा। अभी मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आपको आइडिया रहे कि किन तरीके से हम general knowledge को जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। सो, जो हमारे तरीके होते हैं gk प्रिपेयर करने के, so generally there are three methods. तीन तरीके होते हैं जो कि, अ, काफी इजी भी है एंड इफेक्टिव भी है। ऐसे तो कई सारे तरीके होते हैं। फॉर एग्जांपल, आपके पास एक साल का टाइम है किसी एग्जाम के general knowledge को प्रिपेयर करने के लिए, तो आप डेली gk कर सकते हैं। अगर आपके पास सिक्स सेवन मंथ्स का टाइम है, आप वीकली gk ऐसे टाइप से कर सकते हैं। बट हमारे पास अभी जो टाइम है वो है almost twenty days of January, then Feb and March. April को मैं उतना काउंट नहीं कर रहा हूं क्योंकि ट्वेंटी डेज हमको रिविजन के लिए चाहिए। सो, हमको पीछे का gk भी करना है एंड जो अभी gk आने वाला वो भी करना है एंड आज का जो gk है वो भी करना है। तो इतने सारे जब बर्डन हमारे ऊपर होते हैं तो हमारे पास तीन तरीके सामने आते हैं जिनके थ्रू हम अपने प्रेशर को कम कर सकें एंड इफेक्टिव रिजल्ट्स हमको मिले। सो, कौन कौन से वो तीन मेथड्स है? देखिए, हमारे सामने जो पहला सबसे मेथड आता है दैट इज मंथ वाइज। बहुत ही कॉमन मेथड है जो कि मैंने आपको जो हमारा एनडीए का जो सबसे पहला वीडियो था किस तरीके से हमको प्रिपेयर करना है, उसमें मैंने इस मेथड के बारे में बात की थी। सो मंथ वाइज मेथड में एक्चुअली हम करते क्या है, what is month wise method? तो month wise method is nothing but जो हमारा gk का जो सिलेबस है उसको हम मंथ वाइज डिवाइड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल, एक हो गया जनवरी, सेकंड में हम पढ़ेंगे फेब के बारे में, देन हम पढ़ने वाले थे मार्च के बारे में, क्लियर? एंड ये तो मार्च तक हो गया। उसके बाद हम क्या करने वाले थे, बैकलॉग के लिए हम कवर करते सितंबर का, एंड देन हम कवर करते अक्टूबर का, देन हम कवर करते नवंबर का, जिसमें से सितंबर हमने कवर कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो सितंबर का जो हमारा करंट अफेयर्स है वो कवर हो चुका है। अब रही बात बाकी मंथ्स की, तो सेम जिस तरीके से हमने सितंबर का कवर किया वो भी हम मंथ वाइज, अ, एनडीए के लिए बाकी मंथ्स का भी करने वाले हैं। उसकी वीडियोस काफी अभी प्रिपेयर चल रही है। देखिए, अ, gk एंड करंट अफेयर्स का जो वीडियो है वो इंग्लिश के, अ, स्पीड के थ्रू नहीं आ सकता, क्योंकि इंग्लिश में जो कॉन्सेप्ट्स है ना उसमें जो बोर्ड वर्क है उसकी ज्यादा जरूरत नहीं है। द थिंग इज, uh, उसमें कुछ रूल्स हैं एंड कुछ एग्जाम्पल्स हैं, वो मुझे आपको एक्सप्लेन करना है। बट जो gk का कंटेंट होता है वो क्रिएट करने में हमको लिखने की ज्यादा जरूरत पड़ती है, एंड हमको अगर आपको जेन्युइन डेटा प्रोवाइड कराना है कि हमारे तरफ से कोई गलती ना हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन लेके आया मैं आपके सामने एंड, uh, मैंने उसका एक आंसर गलत बता दिया एंड आपने भी वो सर्च नहीं किया, तो इससे बहुत बड़ा अफेक्ट आपके उस पर पड़ेगा, आपके प्रिपरेशन पे। तो फैक्ट्स हमको चेक करने होते हैं, तो इसलिए पहले हम क्या करें, कंटेंट बना रहे हैं, then five to six days almost maximum five days, उसके बाद रैपिडली आपके current affairs and general knowledge के कंटेंट लाइन से आने वाले हैं। मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी आपके लिए डाला था कि क्या क्या हमारा चल रहा है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। कौन से चैनल की मैं बात कर रहा हूँ? Origin डिफेंस। अगर आप इसी चैनल पे देख रहे हैं तो origin डिफेंस, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप किसी और चैनल में देख रहे हैं तो origin डिफेंस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, वहां जाके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि एनडीए की सारी तैयारी वहां पे चल रही है। सो, ये तो हमारा हो गया मंथ वाइज प्लान, जिसमें सितंबर हमने कर लिया है, अक्टूबर नवंबर की वीडियो आपकी रेडी है एंड जनवरी फेब तो हम लाइन से करने वाले हैं। अब जो मोस्ट, अगर मैं अपना पर्सनल फेवरेट मेथड आपको बताऊं, मुझे अगर किसी कॉम्पिटिशन से मैंने अपने एग्जाम की तैयारी की थी क्लैट की, तो मेरा फोकस था जॉनरा वाइज, जो कि है सेकंड नंबर पे। So CLAT is very much GK oriented subject, इसलिए I guess I can help you with your preparation in general knowledge. So इसलिए मैं यहाँ पे आपको कुछ टिप्स दे रहा हूँ कि मैंने किस तरीके से general knowledge prepare किया था। general knowledge जो है जॉनरा uh, वाइज इतना ईजी हो जाता है दैट uh, कि आपको पता नहीं चल रहा है एंड आप सारे मंथ्स के gk एक साथ कवर करते जा रहे हैं। The thing is what is genre wise actually. So यहां पे हम क्या करते हैं, जो हमारा gk का जो सिलेबस है, जो हमारा बैकलॉग है, जो हमारा प्रेजेंट है, जो आगे आने वाले हैं, उनको हम कुछ जॉनराज में डिवाइड करते हैं। अब ये होते क्या है, मैं आपको सीधा लिस्ट बताता हूँ कि किन टाइप्स के जॉनराज होते हैं। सो, हमको करना क्या है, टोटल एट, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, एट नहीं टेन, टोटल टेन जॉनरा है, जिसमें से आप दो को हटा दे, एट इंपॉर्टेंट जॉनराज होते हैं, जिनको हमको किस तरीके से करना है देखिए। Okay, sports, defence, political, economics, national, awards and honours, science and tech, important days and dates, books and authors, international. अब ये जॉनरा वाइज हमने कैसे किया, हम सबसे पहले क्या किया, हमने स्पोर्ट्स के करंट अफेयर्स उठाए एंड हम उसको करने लगे। Then हमने डिफेंस कवर किया, then हमने पॉलिटिकल साइंस कवर किया, then हमने इकोनॉमिक्स। अब पॉलिटिकल साइंस में हमको सिविक्स नहीं पढ़ना है, पॉलिटिकल न्यूज हमको कवर करना है। फॉर एग्जांपल करेंटली आपने न्यूज देखा होगा कि मोदी जी लक्षद्वीप में गए थे ट्रैवलिंग करने एंड मालदीव्स के कुछ मिनिस्टर्स ने मोदी जी के अगेंस्ट में कुछ ट्वीट्स कर दिए, तो मालदीव्स ने अपने उन तीन मिनिस्टर्स को सस्पेंड कर दिया। इस टाइप का जो करंट अफेयर्स होता है ये हमारा आता है पॉलिटिक्स में। Then हमारा आता है इकोनॉमिक्स। फॉर एग्जांपल इंडिया का अभी करंट जीडीपी ग्रोथ का परसेंटेज क्या है, किस इंस्टीट्यूशन ने कितने ग्रोथ का फ्यूचर में प्रेडिक्शन किया है, fiscal deficit, GDP and all, जो भी चीजें होती है, जो भी मनी से रिलेटेड करंट अफेयर्स है वो हमारा आता है इकोनॉमिक्स में। फॉर एग्जाम्पल अभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट या जो मोस्ट पॉपुलर जो इकोनॉमिक्स में न्यूज है वो है अडानी हिंडनबर्ग इशू, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अडानी को क्या है क्लीन चिट दे दिया।
देन इसी हिसाब से हम करने वाले हैं फिर नेशनल। अब नेशनल न्यूज में क्या आ गया, फॉर एग्जांपल अग्निवीर का जो इशू था, एंड uh, अभी करेंटली राम मंदिर जो बनने वाला है, राम मंदिर का इनॉग्रेशन होने वाले हैं, ये सारे जो इश्यूज होते हैं ये हमारे आते हैं नेशनल पे। देन हमको पढ़ना है awards and honours. Awards and honours क्या है कि कौन कौन से अवार्ड किसको किसको मिले। For example Oscar awards, Nobel prize, Ramon Magsaysay awards, जो कि हमने सितंबर के अपने वीडियो में कवर किया था। इस तरीके से हम अवार्ड्स एंड ऑनर्स कवर करेंगे। देन साइंस एंड टेक। अब साइंस एंड टेक इसमें हो गया आदित्य एल वन का आपने अभी न्यूज सुना होगा कि आदित्य एल वन अपने हेलो ऑर्बिट में पहुंच चुका है, जिसके बारे में हमने अभी डिस्कस किया था अपने सितंबर के वीडियो पे। सिमिलरली चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ था। एंड जो भी चीजें साइंस के फील्ड में, बायोलॉजी के फील्ड में, केमिस्ट्री के फील्ड में होती है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे साइंस एंड टेक के करंट अफेयर्स में। Then important days and dates, इसी तरीके से हमको इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स का कर लेना है। अब देखिए, अभी तो मैं आपको बता रहा हूं कि किन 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 टाइप से हम कंप्लीट कर सकते हैं अपने करंट अफेयर्स को। जो मैं आपके लिए प्लान लेके आया हूं वो आपको आगे चल के इस वीडियो में बताया जाएगा। देन आता है हमारा बुक्स एंड ऑथर्स, कौन से बुक का ऑथर कौन है, कब रिलीज हुई एंड उस बुक का स्पेसिफिकेशंस क्या है, इस टाइप से कुछ हमको current affairs. Then at the end हमारा आता है इंटरनेशनल। अब नेशनल इंटीग्रेट इंटरनेशनल जो है ये हमारा क्या है, इन सब टॉपिक्स के अंदर इंटीग्रेट हो जाता है कई बार। फॉर एग्जाम्पल हमको पॉलिटिक्स के न्यूज पढ़ने हैं तो मैंने मोदी जी का जो एग्जाम्पल दिया लक्षद्वीप एंड मालदीव्स वाला, तो ये क्या हो गया, इंटरनेशनल न्यूज भी हो गया एंड नेशनल न्यूज भी इसके अंदर आ गया। तो इन दोनों को जनरली हम जॉनरा में कंसिडर नहीं करते। सो मेन एट जो आपके जॉनराज है वो मैंने यहाँ आपके सामने डिस्कस किए। अब इन एट को कवर करते हैं gk के हम बर्डन को ईज करने के लिए, जो कि मैं मुझे मेरा मोस्ट फेवरेट अगर कोई तरीका है तो वो ये है। बट आज जो मैं आपको लेके आया हूं वो एक हाइब्रिड तरीका है, जो कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि उससे ज्यादा इजी तरीका होने नहीं वाला इजीली gk को कवर करने के लिए। सो वो हम डिस्कस करेंगे। पहले हम अपना थर्ड मेथड डिस्कस करते हैं। द थर्ड वे इज, इसमें देखिए मैं जो मेथड बता रहा हूं आपको वही करना जरूरी नहीं है। अगर आपको मंथ वाइज अच्छा लग रहा है आप मंथ वाइज करिए, आपको जॉनरा वाइज अच्छा लग रहा है आप जॉनरा वाइज करिए। Third is the topic wise. अब टॉपिक वाइज में क्या होता है, या we can say question wise, okay, topic wise और क्वेश्चन वाइज। सो इसमें हमको क्या करना है, इसमें हमारे सामने एक टॉपिक होता है, हमको उस टॉपिक का थॉरो डिटेल में स्टडी कर लेना है, जो कि कई बार काम आता है। तो मैंने जैसे आपने मेरा मंथ वाइज जो वीडियो देखा होगा, मैंने उसमें सितंबर का करंट अफेयर्स तो लिया है, बट वो है टॉपिक वाइज फॉर्म में। ये कैसे हो जाता है, सितंबर का हम करंट अफेयर्स कर रहे हैं, एक टॉपिक उठा के उस टॉपिक का थॉरो पूरा हम उसके डिटेल्स में जा रहे हैं। जैसे सितंबर हमने उठाया, एशियन गेम्स हमने कवर कर लिया, आदित्य एल वन मिशन हमने कवर कर लिया, वो वुमेन्स रिजर्वेशन हमने कवर कर लिया, खालिस्तान इशू हमने कवर कर लिया। सो ऐसे छह सात टॉपिक्स हमने उस वीडियो पे कवर किए थे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थे सितंबर पे।
इस तरीके को हम कहते हैं टॉपिक वाइज। तो वो जो वीडियो मैं आपके लिए आपको अब हम अब, अभी प्रोवाइड करा रहे हैं month wise, that is basically month wise in the form of topic wise. तो एक हाइब्रिड कलेक्शन है। तो आप ये समझिए कि टॉपिक वाइज कैसे करते हैं। आप एक टॉपिक उठाए, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको समझ आ रहा है उस टॉपिक का डिटेल हमने कर लिया, 15 से 20 मिनट लगता है एक टॉपिक कवर करने में। सो ये होता है टॉपिक वाइज। अब चॉइस आपकी है, आपको मंथ वाइज अगर पसंद आ रहा है कि मैं जनवरी का gk उठाऊंगा एंड पूरा कर लूंगा, अच्छा है, आप वो करिए। जॉनरा वाइज आपको पसंद आ रहा है कि मैं डिफेंस का एक सेक्टर उठाऊंगा, फिर पिछले साल के जनवरी से इस साल के मार्च तक जो भी मेरा कंटेंट है वो मैं उसमें पढ़ लूंगा, वो भी अच्छी बात है। देन हमारा आता है टॉपिक वाइज। टॉपिक वाइज अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं, अ, इंपॉर्टेंट टॉपिक सर्च करूंगा एंड उन टॉपिक्स को पढ़ूंगा, तो भी आप वो कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के लिस्ट में आपको प्रोवाइड कर दूंगा एंड कई सारे गूगल के वेबसाइट्स पे वो अवेलेबल है। सो, ये तो हुआ जनरल मेथड जो कि हर किसी को पता है किस तरीके से प्रिपेयर करना होता है। But what is the hybrid method जिसके बारे में आपके सामने मैं यहाँ पे आज बात करने आया हूँ। सो हाइब्रिड मेथड जो मुझे लगता है कि काफी यूजफुल एंड काफी हेल्पफुल मेथड होने वाला है gk को कम टाइम में कवर करने के लिए। gk को टम-, कम टाइम में हमको कवर क्यों करना है? देखिए, मैंने आपको अभी भी बताया हमारे पास जनवरी के 20 दिन, फेब के 29 दिन एंड मार्च के 31 दिन, ये हमारे पास डेज है। क्लियर? हमको सिर्फ ये 3 मंथ का gk नहीं करना है इन 3 महीने में, हमको और क्या करना है, हमको पिछले साल सबसे पहले तो अगस्त सितंबर का gk से लेकर दिसंबर का करना ही है, जिसमें सितंबर हुआ है अभी हमारा। एंड अगर उसके बाद टाइम बचा तो फिर जैन तक हम जाएंगे, जनवरी तक। सो, इस तरीके से अगर हमको gk कवर करना है ना, तो हमारा जो स्टडी होना चाहिए वो फास्ट होना चाहिए। अब तेजी से जब हम पढ़ते हैं तो हमारे साथ क्या हो जाता है कि जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स या कई सारे फैक्ट्स जो हैं वो हमारे छूट जाते हैं। So what is the best way to prepare NDA general knowledge? तो ये जो बेस्ट वे मैं आज आपके लिए लेके आया हूं, ये हाइब्रिड मेथड है। जो 3 मेथड इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताए थे, month wise, genre wise and topic wise, इन तीनों का मिक्सचर है ये method. So what is this method? देखिए, हमने देखा कि हम क्या कर रहे हैं अभी मंथ वाइज, क्लियर। सितंबर के वीडियोस आपको मिल रहे हैं, नवंबर के मिलेंगे, अक्टूबर, दिसंबर। सेकंड हमने देखा था जॉनरा वाइज। अब जॉनरा वाइज, अ, आपको वीडियोस मिलने वाले हैं। पहली वीडियो आज आपको मिल जाएगी, अ, एंड origin डिफेंस का जो चैनल है वहां पे, अ, जॉनरा वाइज में पहला जो हमारा जॉनरा हम कवर करने वाले हैं वो है अवार्ड्स एंड ऑनर्स, वो आपको मिल जाएगी। सेकंड जो हम, अ, थर्ड जो हमने देखा था वो था क्वेश्चन वाइज या टॉपिक वाइज।
सो टॉपिक वाइज में से हम आज देखने वाले, हम जो मैंने जो मेथड आपके लिए बनाया वो है क्वेश्चन वाइज मेथड, क्योंकि इससे हमारी प्रिपरेशन को हेल्प मिलेगा। सो, हम करने क्या वाले हैं, हम जो करने वाले हैं वो ये है, हम उठाएँगे एक जॉनरा। सबसे पहले फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया डिफेंस सेक्टर। डिफेंस सेक्टर से मैं आपके लिए लेके आऊँगा एक पर्टिकुलर मंथ को। फॉर एग्जाम्पल मैंने सितंबर लाया, और ये ऐसा नहीं होगा कि एक मंथ को बस हम करेंगे, क्योंकि सिर्फ सितंबर मंथ में डिफेंस का जो करंट अफेयर्स होने वाला है वो दो या तीन होगा इंपॉर्टेंट। सो हम क्या करेंगे, बंडल्स ऑफ मंथ्स लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपके लिए ले आया सितंबर से दिसंबर तक का एक बार में एक वीडियो आपके लिए आएगी। सो, इसको करने का हमारा पैटर्न क्या होगा, हम इस डिफेंस सेक्टर में जो इंपॉर्टेंट न्यूज है उसका एक क्वेश्चन उठाएँगे, देन उस क्वेश्चन का हम थॉरो डिटेल में पढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल अब मैं अगर बात करूँ कि डिफेंस सेक्टर का जो वो है, आई गेस नवंबर दिसंबर के टाइम का करंट अफेयर्स की हम बात करें या किसी भी मंथ के करंट अफेयर्स की बात करें, एक क्वेश्चन पूछा गया which is the latest warship of India. ये हमको पता है कि आईएनएस विक्रांत। अब हम क्या करने वाले, क्वेश्चन हमने देख लिया, कौन से मंथ का टॉपिक है देख लिया, कौन सा टॉपिक है आईएनएस विक्रांत। अब हम उस क्वेश्चन पे आईएनएस विक्रांत से रिलेटेड सारे डिटेल्स हम वहाँ पे कवर करेंगे। क्लियर? सो इससे क्या होगा, दो या तीन पार्ट में या चार पार्ट में हमारा डिफेंस कवर हो जाएगा सारे मंथ का। ऐसे हमारे पास कितने जॉनराज हैं, टोटल आठ जॉनरा हैं, चार videos each genre maximum, total आपको सिर्फ थर्टी वीडियोस। और अगर मैं आपके आपके तरफ से अगर मैं बात करूँ, टोटल आपको लगेंगे थर्टी डेज अपना बैकलॉग और करंट अफेयर्स कवर करने के लिए। So that is the fastest way जो मुझे लगता है आपके लिए हो सकता है general knowledge का करंट अफेयर्स प्रिपेयर करने का। सो आई होप ये मेथड आपको पसंद आया होगा, एंड इसी मेथड पे हम आगे काम करने वाले हैं general knowledge के प्रिपरेशन को लेके, जिसपे कंटिन्यूअसली आपको वीडियोस मिलने वाले हैं। बहुत ही अच्छा कंटेंट हम आपके लिए, जो मटेरियल है, जो हमारे नोट्स हैं, वो सारी चीजें हमने प्रिपेयर की है, जिसमें एक एक बेसिक डिटेल्स जिस जो कि एनडीए में पूछे जा सकते हैं वो उसमें कवर कराए जाएँगे। सो आई होप आपको ये जो सारा हमारा जो मेथड है वो पसंद आया होगा। सो एक बार मैं फिर से आपको क्लियर कर देता हूं, best plan to prepare general knowledge for NDA, जिसमें हम बात करेंगे करंट अफेयर्स की। एंड वो क्या होने वाला है, तीन हमारे पास मेथड्स होते हैं, month wise, genre wise, topic wise. इन तीनों को मैं मिला के आपके सामने लाऊँगा, which is my own hybrid way, जिसमें हम करने वाले हम एक जॉनरा उठाएँगे, फॉर एग्जाम्पल डिफेंस, जिसमें से हम एक पर्टिकुलर मंथ का सेट सेलेक्ट करेंगे एंड उन पर्टिकुलर मंथ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे एंड उस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से हम उस टॉपिक का पर्टिकुलर एक डिटेल फैक्ट्स हम उसके बारे में देखेंगे, जिससे आपका जो एनडीए का जो करंट अफेयर्स है वो आपको पूरा बैकलॉग कवर करने में, पिछले साल के जनवरी से इस साल का जो अभी का करंट अफेयर्स है वो पूरा कवर करने में आपको 30 डेज से ज्यादा मेरे ख्याल से नहीं लगने वाला है। So that will be our fastest plan to cover NDA general knowledge. Clear? So I hope आपको पसंद आया होगा एंड लग जाते हैं हम इसमें। एंड पहली वीडियो आपको बहुत ही जल्द मिलने वाली है, आई गेस आज शाम तक वो आपको वीडियो मिल जाएगी या कल सुबह, कल सुबह आपको वीडियो पक्का मिल जाएगी। And see you in the next video, till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।